दोस्तों, Ashok Leyland की नई पिकअप Ashok Leyland Bada Dost i four H S D, ये पिकअप मार्केट में जब से आई है इसने धूम मचाई है और कस्टमर्स इसको बहुत ज़्यादा पसंद इसलिए करते हैं कि आप इसको ख़रीदो और तुरंत इसको अपने बिजनेस एप्लीकेशन के लिए यूज करना शुरू कर दो। फुली बिल्ड पिकअप आपको Ashok Leyland की तरफ से मिलती है, आपको इसमें कुछ भी करवाना नहीं पड़ता। इसका कंपैरिजन करेंगे mahindra की रिसेंटली लॉन्च हुई Mahindra Bolero 2.0 PikUp के साथ। वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाला है, आपको पूरी डिटेल में पता चलेगा कि दोनों पिकअप्स में क्या-क्या खासियत है और किस मामले में कौन सी पिकअप बेहतर है। दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोज़ ऐसे ही आपको मिलते रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस कंपैरिजन वीडियो को। सबसे पहले बात करेंगे दोनों गाड़ियों के इंजन के बारे में। यहाँ पर Ashok Leyland Bada Dost i four H S D model में 1.5 लीटर का 3 सिलेंडर वाला B S six diesel engine आपको लगा के दिया जाता है। बहुत ही ज़बरदस्त इंजन आपको इसमें देखने को मिलता है, जिसमें आपको अच्छा माइलेज और अच्छी पेलोड कैपेसिटी, अच्छा टॉर्क वगैरह देखने को मिलता है। बात करूं mahindra Bolero 2.0 के इंजन की, तो इसमें आपको 2.5 लीटर का 4 सिलेंडर वाला B S six diesel engine देखने को मिलता है। तो मेजर डिफरेंस निकल के आ रहा है इंजन की कैपेसिटी और नंबर ऑफ सिलेंडर्स में mahindra Bolero Ashok Leyland से आगे नज़र आता है। दोस्तों बात करूं पावर की, तो यहाँ पर बड़ा दोस्त i four H S D model में आपको 59 किलोवाट की मैक्सिमम पावर देखने को मिलेगी। वहीं mahindra का जो bolero 2.0 PikUp है, इसमें भी 59 किलोवाट की मैक्सिमम पावर देखने को मिलेगी। तो आप देख सकते हैं इंजन के सिलेंडर्स में अंतर है, कैपेसिटी में अंतर है, बट जब पावर की बात आती है तो लगभग लगभग सिमिलर देखने को मिलेगी। बात करें दोनों पिकअप्स के टॉर्क के बारे में, बारे में तो Ashok Leyland Bada Dost i four H S D में आपको, आपको 190 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा। वहीं bolero 2.0 PikUp में आपको 220 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर माइनर सा अंतर आपको टॉर्क में भी देखने को मिलता है, bolero 2.0 में ज़्यादा टॉर्क देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करें दोनों पिकअप्स के कैबिन में सीटिंग अरेंजमेंट्स के बारे में, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोनों ही पिकअप्स में आपको एक ड्राइवर के साथ दो को ड्राइवर्स या दो पैसेंजर्स की बैठने की व्यवस्था मिलती है। अच्छा खासा स्पेशियस कैबिन देखने को मिल जाता है। Ashok Leyland में आपको फुली फॉरवर्ड कैबिन देखने को मिलता है और mahindra Bolero में आपको जो बैठने की व्यवस्था रहती है इंजन के पीछे रहती है। दोस्तों बात करें दोनों के स्टीयरिंग सिस्टम के बारे में, तो यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि दोनों पिकअप्स यानी कि bolero 2.0 और Ashok Leyland Bada Dost i four H S D model में आपको हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग देखने को मिलेगा। हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग का एडवांटेज ये रहता है कि लंबी डिस्टेंस ड्राइवर्स बहुत इजीली तय कर लेते हैं, बिल्कुल भी थकान नहीं लगती और गाड़ी को ड्राइव करना ड्राइवर का कंफर्टेबल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। दोस्तों अगर देखते हैं दोनों गाड़ियों के सस्पेंशन को, क्योंकि कमर्शियल पिकअप में सस्पेंशन बहुत मेजर रोल यहाँ पर प्ले करते हैं, तो यहाँ पर बड़ा दोस्त i four H S D में फ्रंट साइड में आपको पैराबोलिक लिप्स वाला सस्पेंशन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको दो एल एच और आर एच साइड में hydraulic double acting shock absorbers देखने को मिलते हैं। Bolero 2.0 PikUp में आपको यहाँ पर फ्रंट साइड में लीप स्विंग वाला सस्पेंशन देखने को मिलेगा। इसमें भी आपको mahindra की तरफ से फ्रंट साइड में एक एल एच और एक आर एच में hydraulic double acting shock absorbers लगा के दिया जाते हैं। तो यहाँ पर बहुत मजबूत सस्पेंशन फ्रंट साइड में दोनों पिकअप्स में देखने को मिलेगा। बात करें पीछे की तरफ यानी कि रियर सस्पेंशन की, तो bolero से पहले हम देखेंगे यहाँ पर Ashok Leyland Bada Dost i four H S D के रियर सस्पेंशन को। तो Ashok Leyland Bada Dost i four H S D के रियर यानी कि पीछे की साइड आपको semi electric leaf spring suspension देखने को मिलेगा। यहाँ पीछे की साइड भी आपको दो hydraulic double acting shock absorbers लगा के दिए जाते हैं। दोस्तों बात करें bolero 2.0 के रियर सस्पेंशन के बारे में तो इसमें आपको पीछे की साइड लीफ स्प्रिंग वाला सस्पेंशन देखने को मिलेगा। यहाँ भी आपको पीछे की तरफ hydraulic double acting shock absorbers लगा के दिए जाते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त मजबूत सस्पेंशन दोनों पिकअप्स में देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर मैं बात करूं दोनों पिकअप्स की वेट कैपेसिटी के बारे में तो ग्रॉस व्हीकल वेट यहाँ पर Ashok Leyland Bada Dost i four H S D model का रहता है चौंतीस सौ नब्बे के जी का। वहीं Mahindra Bolero two point zero pickup का जो ग्रॉस व्हीकल वेट यानी कि जी डब्ल्यू कैपेसिटी रहती है वो रहती है अड़तीस सौ पचानवे के जी की। तो यहाँ पर ग्रॉस व्हीकल वेट के मामले में bolero 2.0 PikUp Bada Dost i four H S D model से आपको आगे नज़र आएगा। अब बात करते हैं दोनों पिकअप्स की पेलोड कैपेसिटी के बारे में। तो बड़ा दोस्त आई फोर एच एस डी में आप 1860 के जी यानी कि 1.8 टन, आप ये भी कह सकते हैं कि 1.9 टन तक का पेलोड लेके जा सकते हैं। वहीं bolero 2.0 में आप 2000 के जी यानी कि 2 टन का पेलोड लेके जा सकते हैं। तो यहाँ पर लगभग लगभग सिमिलर पेलोड कैपेसिटी देखने को मिलेगी। bolero में आपको 100 के जी की ज़्यादा देखने को मिलेगी। टायर्स की बात करें तो बड़ा दोस्त आई फोर एच एस डी में आपको यहाँ पर सेवन आर फिफ्टीन के टायर्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको फ्रंट में दो टायर, रियर में दो टायर और एक spare tyre Ashok Leyland provide करता है। mahindra की bolero 2.0 PikUp जो आती है इसमें आपको सेवन आर सिक्सटीन के टायर्स देखने को मिलेंगे। फ्रंट में दो टायर, रियर में दो टायर और एक स्पेयर टायर देखने को मिलेगा। दोस्तों आप देख सकते हैं bolero 2.0 में mahindra ने यहाँ पर 16 इंच के टायर्स का यूज किया है, बट Ashok Leyland के जो टायर्स है वो 15 इंच के हैं। तो Ashok Leyland के टायर्स थोड़ा साइज में छोटे रहेंगे, bolero के साइज यहाँ पर बड़े देखने को मिलेंगे। अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे दोनों पिकअप्स की लोड बॉडी की डायमेंशंस के बारे में। तो Ashok Leyland Bada Dost आई फोर की लोड बॉडी की जो लेंथ रहती है 9.7 फीट रहती है और विड्थ यानी कि चौड़ाई रहती है 5.7 फीट। दोस्तों bolero 2.0 की जो लोड बॉडी की लेंथ रहती है 10 फीट रहती है और चौड़ाई आपको 5.9 फीट देखने को मिलेगी। यहाँ पर जो मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा Ashok Leyland Bada Dost i four H S D यानी कि हाई साइड डेक यानी कि पूरी जो लोड बॉडी का जो साइड का पोर्शन है वो पूरा फुली बिल्ट Ashok Leyland आपको देगा इस मॉडल में। बट mahindra bolero 2.0 का जो नॉर्मल मॉडल है उसमें आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। बट इसके भी जब आप एच एस डी वेरिएंट्स के साथ जाएंगे तो वहाँ पर आपको हाई साइड डेक वाले मॉडल में फुल बॉडी देखने को मिल जाएगी। तो मेजर डिफरेंस लोड बॉडी में आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करूँ दोनों पिकअप्स की ग्रेडेबिलिटी के बारे में तो Ashok Leyland Bada Dost i four H S D model है जो, इसमें आपको 23.2% की ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई चढ़ने की क्षमता देखने को मिलेगी। वहीं bolero 2.0 में आपको 24% की ग्रेडेबिलिटी देखने को मिलेगी। तो आप मेजर डिफरेंस यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, लगभग लगभग एक जैसा ग्रेडेबिलिटी दोनों में देखने को मिलता है।
बात करें दोनों की स्पीड के बारे में तो दोनों ही पिकअप्स की जो मैक्सिमम स्पीड यानी कि मैक्सिमम आप कितनी स्पीड से दोनों पिकअप्स को दौड़ा सकते हैं, ये रहने वाली है 80 किलोमीटर पर आवर की। तो आपको मैक्सिमम स्पीड में भी अंतर देखने को नहीं मिलेगा, चाहे इंटर इंजन में अंतर हो या और जो स्पेसिफिकेशंस हैं, फीचर्स में, उनमें अंतर देखने को मिलेगा, बट मैक्सिमम स्पीड आपको दोनों में सिमिलर देखने को मिलेगी। दोस्तों अगर बात करें दोनों पिकअप्स के माइलेज के बारे में तो बड़ा दोस्त i4 HSD में यहाँ पर आपको तेरह से पंद्रह किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देखने को मिलेगा। वहीं जो bolero 2.0 PIKUP है इसमें आपको तेरह किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देखने को मिल सकता है। हम जो आपको ये माइलेज की इन्फॉर्मेशन बता रहे हैं बेस्ड ऑन Internet research से बता रहे हैं। एग्जैक्ट माइलेज के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि दोनों कंपनियां यानी कि Ashok Leyland के शोरूम में और mahindra के शोरूम में आप जाके पता कीजिए। हम जस्ट एक आपको rough idea based on internet research mileage का दे रहे हैं। दोस्तों फाइनली video में बढ़ते हैं और बात करते हैं यहाँ पर दोनों के प्राइस के बारे में। तो यहाँ पर Ashok Leyland Bada Dost i4 HSD model आपको 8.15 लाख रुपीज़ से 9.47 लाख रुपीज़ के एक्स शोरूम प्राइस में मिल सकता है। वहीं bolero 2.0 जो पिकअप है वो आपको लगभग 10.33 लाख रुपीज़ के एक्स शोरूम प्राइस से स्टार्ट होता है। तो यहाँ पर Ashok Leyland का जो बड़ा दोस्त i4 HSD है ये आपको थोड़ा सस्ता मिल जाता है compare to Mahindra Bolero 2.0। Mahindra Bolero 2.0 का प्राइस आपको थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा। हम आप जो आपको जो प्राइस बता रहे हैं ये based on internet research ex showroom price दोनों पिकअप्स का बता रहे हैं। ऑन रोड प्राइस के लिए आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि दोनों कंपनियों के शोरूम में जाके आप पता कीजिए। दोस्तों video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। video को अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।